हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो और इंग्लिश अच्छे से बोलना चाहते हो तो हमारे इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं आज का अपना पहला सेंटेंस। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोल रहा है कि सफ़ेद कपड़ों में जो लड़की है वो मेरी बेटी है। इसे इंग्लिश में बोलेंगे the girl who is dressed in white is my daughter. The girl who is dressed in white is my daughter. तो ये कहना चाह रहा है कि जो सफ़ेद ड्रेस में है वो मेरी लड़की है जिसने सफ़ेद कपड़े पहने हुए हैं। The girl who is dressed in white is my daughter. बेहतर होगा तुम उससे दूर रहो। You had better stay away from her. You had better stay away from her. कह रहा है कि बेहतर होगा तुम उससे दूर रहो। तो यहाँ पर हमने हैड बेटर का यूज़ किया है। You had better stay away from her, बेहतर होगा तुम उससे दूर रहो। तुमने ना बोलकर अच्छा नहीं किया। तो इसने एक लड़की से कुछ पूछा था, लड़की ने मना कर दिया। तो उससे कह रहा है कि तुमने ना बोलकर अच्छा नहीं किया। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you didn't do the right thing by saying no. You didn't do the right thing by saying no, यानी तुमने ना बोलकर अच्छा नहीं किया। You didn't do the right thing by saying no. तुमने मेरा दिल तोड़ दिया। You broke my heart. You broke my heart. कह रहा है कि तुमने मेरा दिल तोड़ दिया। You broke my heart. काश तुमने हाँ कर दिया होता। I wish you had said yes. I wish you had said yes. कह रहा है कि काश तुमने हाँ कर दिया होता। I wish you had said yes. कितना अच्छा होता अगर तुम हाँ कह देती। How good it would be if you said yes. How good it would be if you said yes, यानी कितना अच्छा होता अगर तुम हाँ कर देती। How good it would be if you said yes. तुम्हें ऐसा क्यों लगा था कि मैं हाँ कर दूंगी? जवाब में बोल रही है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगा था कि मैं हाँ कर दूंगी। इसे इंग्लिश में बोलेंगे what made you think I would say yes. What made you think I would say yes. So friends, इस तरह के सेंटेंसेस आपने भी देखे होंगे जहाँ पर हम यूज़ करते हैं व्हाट मेड यू थिंक या व्हाट मेक्स यू थिंक। तो इस तरह के सेंटेंस में हम वाई की जगह व्हाट का यूज़ करते हैं। जैसे कि यहाँ हुआ है, कह रही है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगा था कि मैं हाँ कर दूंगी। What made you think I would say yes. हम अभी एक दूसरे को अच्छे से जानते भी नहीं हैं। We don't know each other well yet. We don't know each other well yet, यानी हम अभी एक दूसरे को अच्छे से जानते भी नहीं हैं। We don't know each other well yet. तुम्हें ये सब पहले सोच लेना चाहिए था। You should have thought about all this before. You should have thought about all this before. कह रही है कि तुम्हें ये सब कुछ पहले सोच लेना चाहिए था। You should have thought about all this before. लगता है तुम एक दूसरे को जानते हो। यहाँ पर ये कह रहा है कि लगता है, लगता है, इसलिए हम यहाँ सीम का यूज़ करेंगे। लगता है तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो। You two seem to know each other. You two seem to know each other, यानी लगता है तुम एक दूसरे को जानते हो। You two seem to know each other.
तुम दोनों कब से जानते हो एक दूसरे को? आगे पूछ रहा है कि how long have you two known each other, how long have you two known each other, यानी तुम दोनों कब से जानते हो एक दूसरे को। How long have you two known each other. मैं खुश हूँ लेकिन तुम यहाँ कर क्या रहे हो। सो फ्रेंड्स यहाँ पर इससे मिलना आया है, कह रहा है कि क्या तुम मुझे देखकर खुश नहीं हो? तो ये कह रहा है कि मैं खुश हूँ लेकिन तुम यहाँ कर क्या रहे हो। I am delighted but what are you doing here, I am delighted but what are you doing here. मैं खुश हूँ लेकिन तुम यहाँ कर क्या रहे हो। I am delighted but what are you doing here. तुम्हें तो घर पर होना चाहिए था। You should have been at home, you should have been at home. इस तरीके से हम बोलते हैं ना कि तुम्हें तो घर पर होना चाहिए था। You should have been at home. क्या तुम चाहते हो मैं उसे जाकर सब कुछ बता दूं? इसे इंग्लिश में बोलेंगे do you want me to go and tell her everything, do you want me to go and tell her everything. क्या तुम चाहते हो मैं उसे जाकर सब कुछ बता दूं? Do you want me to go and tell her everything. अगर तुम चाहते हो तो मैं ऐसा कर सकती हूँ। I can do that if you want, I can do that if you want, यानी अगर तुम चाहते हो तो मैं ऐसा कर सकती हूँ। I can do that if you want. नहीं, ज़रूरी नहीं है, कह रहा है कि नहीं वो ज़रूरी नहीं है। No that's not necessary, no that's not necessary, नहीं वो ज़रूरी नहीं है। तुम बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। You just focus on your studies, you just focus on your studies. इस तरीके से हम बहुत बोलते हैं कि तुम बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो, इंग्लिश में बोलेंगे you just focus on your studies. मैं सब कुछ संभाल लूँगा। I will handle everything, I will handle everything, यानी मैं सब कुछ संभाल लूँगा। I will handle everything. मुझे पता है तुम क्या सोच रहे होंगे। तो यहाँ पर ये अचानक से इसके सामने आ गया तो इससे कह रहा है कि मुझे पता है तुम क्या सोच रहे होंगे। I know what you must be thinking, I know what you must be thinking. कह रहा है कि मुझे पता है तुम क्या सोच रहे होंगे। I know what you must be thinking. शायद तुम सोच रहे होंगे मैं यहाँ क्यों आया हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे you probably wondering why I have come here, you probably wondering why I have come here. तुम शायद सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ क्यों आया हूँ। You probably wondering why I have come here. मैं यहाँ तुम्हें और तुम्हारे परिवार को मारने आया हूँ। इसे इंग्लिश में बोलेंगे I am here to kill you and your family, I am here to kill you and your family. कह रहा है कि मैं यहाँ हूँ या मैं यहाँ आया हूँ तुम्हें और तुम्हारे परिवार को मारने। I am here to kill you and your family. तुम जो चाहते हो मैं नहीं करूँगा, भले ही तुम मुझे मार डालो। तो कह रहा है कि I wouldn't do what you want even if you killed me. कह रहा है कि even if you killed me, कह रहा है कि अगर तुम मुझे मार भी दोगे I wouldn't do what you want, मैं नहीं करूँगा जो तुम चाहते हो। ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी। कह रहा है कि okay as you wish, okay as you wish, ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी, ओके एज यू विश।
तुम अपने ही लोगों को कैसे मार सकते हो? इस इंग्लिश में बोलेंगे how could you kill your own people. How could you kill your own people, यानी तुम अपने ही लोगों को कैसे मार सकते हो। How could you kill your own people. मैं ऐसा ही हूँ, इस इंग्लिश में बोलेंगे that's just how I am. That's just how I am. तो जब भी हमें इस तरीके से बोलना हो कि मैं ऐसा ही हूँ, हम कहेंगे that's just how I am, यानी मैं ऐसा ही हूँ। मैं उसके ख़िलाफ़ एक शब्द भी नहीं सुनूंगी, इस इंग्लिश में बोलेंगे I won't hear even one word against him. यहाँ पे लास्ट में हिम आएगा। I won't hear even one word against him, यानी मैं उसके ख़िलाफ़ एक शब्द भी नहीं सुनूंगी। I won't hear even one word against him. अच्छा लगता है मुझे जब मैं लोगों की मदद करता हूँ। तो यहाँ पर इसने किसी की मदद करी, वो बंदा इसका शुक्रिया अदा कर रहा है, तो कह रहा है कि I feel good when I help people. I feel good when I help people, यानी मुझे अच्छा लगता है जब मैं लोगों की मदद करता हूँ। I feel good when I help people. वो हमेशा बकवास करता रहता है। तो जब भी हम इस तरीके से बोलना हो कि वो हमेशा बकवास करता रहता है, हम कहेंगे he always keeps talking nonsense. He always keeps talking nonsense, यानी वो हमेशा बकवास करता रहता है। He always keeps talking nonsense. तुम्हें मुझसे क्या काम है? तो यहाँ पर इसे बुलाया है किसी ने, तो पूछ रही है कि तुम्हें मुझसे क्या काम है, यानी क्या काम है तुम्हें मुझसे। इस इंग्लिश में बोलेंगे what work do you have with me. What work do you have with me, यानी तुम्हें मुझसे क्या काम है। What work do you have with me. So friends, आज की वीडियो में बस इतना ही। ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी। और लास्ट के हमने तीन से चार सेंटेंसेज अपनी पुरानी वीडियो से लिए हैं ताकि आप प्रैक्टिस भी हाथों हाथ कर पाएँ, क्योंकि अगर आप इन सेंटेंसेस को बार बार देखोगे, बार बार, तो ये आपके दिमाग में खुद ही सेट हो जाएंगे। मतलब वक्त आने पर आप खुद ब खुद इन्हें बोलने लगोगे। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और आप इसी तरह की और भी वीडियोज़ देखना चाहते हो इन फ्यूचर, यानी कि आप इसी तरीके से रेगुलर प्रैक्टिस करना चाहते हो, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस तरह की वीडियोस हम अपने चैनल पर रेगुलर अपलोड करते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना and thank you so much for watching this video friends.